हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्लस यस्टरडे की अगर हम लोग बात करें, इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेक्चर अपलोड हुआ था। अगर आपने इसको अभी तक नहीं देखा है ज़रूर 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 देख लेना, ठीक है। अगर आपको शेयर बाजार में अच्छा पैसा यहाँ पे कमाना है तो ये पांच पॉइंट आप लोगों को जरूर पता है यहाँ पे होने चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो का लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे दे दिया है। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल तो अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। संडे का आज के दिन का हमारा पहला वीडियो यूजुअली यही होता है कि आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे, ठीक है। कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाजार को और मजबूती के साथ ऊपर लेके जाने में मदद कर सकते हैं, या फिर कौन से ऐसे ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाजार के तेज़ी को रोक सकते हैं, बियर वालों को थोड़ा बहुत उम्मीद दे सकते हैं मार्केट को तोड़ने के लिए। तो सारे पॉइंट्स को हम लोग इसी एक वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एज यूजुअल हमारे पहले दो फॉर्मेलिटी के साथ। दो फॉर्मेलिटी मतलब पहला फॉर्मेलिटी, क्या बाजार पूरे पाँच दिन चलेगा? तो इस सवाल का जवाब है नहीं, क्योंकि अगर इस हफ्ते की बात करें दोस्तों तो सेकेंड October बुधवार की अगर हम लोग बात करें, वेनसडे की बात करें, तो यहाँ पे छुट्टी है, ठीक है। तो कंक्लूजन बहुत ही सिंपल है कि इस हफ्ते बाजार पाँच दिन नहीं बल्कि चार दिन चलेगा, ठीक है। सो ये एक पॉइंट आप लोगों ने नोट करके रखना चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें सेकंड कौन सा हम लोग फॉर्मेलिटी कर लेते हैं, तो वो होता है कि बाजार का शॉर्ट टर्म का माहौल क्या चल रहा है। शॉर्ट टर्म मतलब पिछले हफ्ते का पांच ट्रेडिंग सेशन का अगर हम लोग पकड़ ले तो अभी का माहौल क्या चल रहा है। तो माहौल बच्चे बच्चे को बताए भाई, बाजार बुल के ही कब्जे में पिछले पाँच दिन का ट्रेडिंग सेशन या फिर पिछले हफ्ते का ओवरऑल परफॉर्मेंस आप देख सकते हो। नेट परफॉर्मेंस है एक परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी और we can say near by three hundred point की तेज़ी। सो इतने टॉप पे रहकर भी मार्केट एक एक परसेंट, एक एक परसेंट हर हफ्ते हम लोग को ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आप देख सकते हैं छब्बीस हज़ार को तोड़कर भी उसके ऊपर क्लोजिंग दिखा दी, ठीक है। तो बाजार तो हम कह ही सकते हैं बुल के ही पकड़ में है। फ्राइडे के दिन बाजार बंद हुआ था तो डाउ जोन्स कैसा है, तो डाउ जोन्स भी आप देख सकते हो कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं दिखाई है। सो हम यहाँ पे कह सकते हैं जो बुल एकदम मजबूत तरीके से यहाँ पे परफॉर्मेंस दे रहे हैं, उनको अपने परफॉर्मेंस को कंटिन्यू रखने के लिए ज़्यादा मुश्किल तो यहाँ पे होनी नहीं चाहिए, हम ऐसा ही यहाँ पे फिलहाल तो कह सकते हैं। एंड इसी चीज़ के चलते निफ्टी अभी आने वाले नेक्स्ट पाँच में से चार दिन कैसे परफॉर्मेंस करेगा वो देखना एक काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे ज़रूर रहेगा। देन अगर हम लोग बात करें, जैसे कि आपको पता है कि इस हफ्ते एक मंथ का हम लोग को अंत होते हुए देखने को मिलेगा जो है सितंबर मंथ। एंड जैसे कोई भी मंथ खत्म हो जाता है, काफ़ी सारे जो अलग-अलग डिपार्टमेंट रहते हैं वहाँ से हम लोग को डेटा सामने आते हुए देखने को मिल जाते हैं। उनमें से एक इंपॉर्टेंट डेटा होता है ऑटो कंपनी के number. So Nifty auto index भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। सो गाड़ियों की बिक्री कितनी हुई, ये डेटा हमारे सामने आते हुए देखने को आप में मिलेगा, तो उसके ऊपर यहाँ पे फोकस रखना है, ठीक है। अगर आपके पास Auto Shares है तो ये पॉइंट तो आप लोगों को डेफिनेटली पता है यहाँ पे होना चाहिए। अगर आपने किसी पर्टिकुलर कंपनी में इसलिए निवेश किया है क्योंकि वो इलेक्ट्रिक व्हीकल में अच्छा करेगा, तो इसके इलेक्ट्रिक व्हीकल के सेल्स कितने वो आप लोगों ने देखना चाहिए, ठीक है। प्लस रिसेंटली हम लोगों ने देखा था कि ऑटो कंपनी में इन्वेंट्री बढ़ रही है, मतलब जितना डिमांड एक्सपेक्ट कर रहे कंपनी उतना आ नहीं रहा है, मतलब स्टॉक है बना हुआ, बना कर रखा हुआ है, सौ गाड़ियां बना के रखी हुई है, बट डिमांड अगर देखा गया तो सत्तर का ही है, तो तीस गाड़ियां पड़ी हुई है अभी भी। तो अभी जो ऑटो सेल्स के आंकड़े आए थे उससे हम लोगों को ये अंदाज़ा आया था। सो अभी देखने वाली बात होगी कि कैसा परफॉर्मेंस रहता है करके। फेस्टिवल वाले सीजन जब स्टार्ट होते हैं तो एक्सपेक्ट किया जाता है कि अच्छे सेल्स होंगे। काफ़ी सारे कंपनीज ने तो डिस्काउंट दे के रखा हुआ है, तो उस डिस्काउंट के चलते सेल्स की बिक्री क्या बढ़ी क्या नहीं बढ़ी वो देखने वाली बात है। अगर कोई कंपनी ने डिस्काउंट दे के रखा है, जैसे कि एक एग्जांपल हम लोगों ने किसका देखा था, टाटा मोटर ने बड़े-बड़े डिस्काउंट दिए हैं, तो क्या उनके सेल्स में वो रिफ्लेक्शन आ रहा है? अगर डिस्काउंट देने के बाद भी नहीं आ रहा है तो प्रॉब्लम हो सकती है। प्रॉब्लम मतलब कंपनी जीरो नहीं होगी भाई, मैं अगेन कह रहा हूँ, ठीक है। वो शॉर्ट टर्म की अगर हम लोग बात करें तो दिक्कत हो सकती है। ओला इलेक्ट्रिक की बात करें भाई तो वो कंपनी लगातार नीचे हम लोग को देखने को मिल रही थी, उनके लास्ट टाइम सेल्स के आंकड़े कमाए थे, मार्केट शेयर भी गिरा था। तो ये सारा जो डेटा है वो हम लोग को देखने को कब मिलता है, जब कोई मंथ खत्म होता है। सो इस हफ्ते की बात करें, सितंबर खत्म हो रहा है तो फर्स्ट October को ये डेटा सारा रिलीज हो जाएगा, तो ये पॉइंट को आप इस हफ्ते के लिए नोट करके चल लेना। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें 30 सितंबर, इस तारीख को भी नोट करके आप लोगों ने आगे यहाँ पे चलना है। क्या होने वाला है 30 सितंबर की अगर हम लोग बात करें तो 30 मतलब कल की हम लोग बात कर रहे हैं, तो पॉवेल जी का स्पीच हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। तो ये इनका पहला स्पीच रहने वाला है, official speech after 50 basis point का रेट कट, ठीक है। तो उसके बाद अभी पॉवेल जी क्या बोलते हैं वापस, ठीक है, उनसे क्या हिंट मिलती है। अभी लास्ट टाइम तो एफओएमसी की मीटिंग में 50 रेट कट करने के साथ साथ उन्होंने ये तक बोल दिया कि आने वाले समय में और 50 रेट कट होने वाला है। आने वाला समय मतलब यही साल खत्म होते होते, और दो ही तो एफओएमसी की मीटिंग बाकी है, मतलब 25-25 तो एटलीस्ट हम एक्सपेक्ट कर ही लेंगे। तो सारा माहौल अच्छा है। उसके बाद उन्होंने बोला नेक्स्ट ईयर 100 बेसिस पॉइंट का रेट कट करेंगे, उसके अगले साल 50 का करेंगे, तो ऑलरेडी ये बोल के रखे हुए हैं। तो बाजार का माहौल भी एकदम अच्छा ही चल रहा है। तो पॉवेल जी कुछ उल्टा फुल्टा बोलेंगे कि नहीं, इसी के ऊपर अभी बियर वालों का फोकस है, क्योंकि बियर वालों को भी रीज़न चाहिए ना मार्केट तोड़ने के लिए। कुछ तो ऐसा बोले पॉवेल जी कि जिसके चलते बाजार में पैनिक मच जाए, तो उसी का वो इंतजार कर रहे हैं। तो अभी देख लेते हैं पॉवेल जी क्या बोलते हैं, उसके ऊपर ना तो आपका कंट्रोल है ना तो मेरा कंट्रोल है, हम तो सिर्फ देख ही सकते हैं। अभी तक तो जितनी भी चीज़ें चल रही है बुल के ही पकड़ में सारा खेल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो देख लेंगे पॉवेल जी का स्पीच क्या निकल कर आता है। अगर नॉर्म-, नॉर्मल रहेगा स्पीच तो कोई इतनी बड़ी न्यूज़ नहीं बनेगी, जैसा माहौल चल रहा है अच्छा वाला वैसा ही रहेगा। कुछ उल्टा फुल्टा बोल देंगे तो डेफिनेटली बाजार ही न्यूज़ बना देगा, आपको बताइए अच्छी गिरावट के साथ। तो चेक कर लेंगे पॉवेल जी का स्पीच कैसा रहता है करके। Then अगर हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा क्रूड ऑयल के ऊपर भी वापस फोकस जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। इसके पीछे का रीजन है Middle East, ठीक है। सो Middle East में तो आप सभी लोगों ने खबर तो सुनी होगी, इसराइल एंड वहाँ पे तो सारा जो फाइटिंग है वो तो डेली चलते रहता है, ठीक है।
बट हम कह सकते हैं कि इसराइल ने जो हिजबुल्लाह के जो चीफ है, ठीक है, उनको यहाँ पे स्ट्राइक में मार गिराया है, ये खबर देखने को मिली। इसके बाद Middle East में काफ़ी ज़्यादा हम लोगों को अभी जो स्थिति है थोड़ी ख़राब होते हुए देखने को यहाँ पे मिले। ख़राब मतलब क्या, वैसे तो वहाँ पे वॉर जैसे स्थिति चलती रहती है, बट यस जो अटैक से थोड़ा हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल सकते थे। काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हो, हो रही है कि कुछ ब्रूटल अटैक्स हो सकते हैं करके। एंड जब भी Middle East में ऐसा डिस्टर्बेंस होता है, हमारा फोकस एक ही कंपोनेंट के ऊपर चला जाता है, कमोडिटी के ऊपर चला जाता है, जो कि है ऑयल के प्राइस। सो क्रूड ऑयल आप देख सकते हो 72 के करीब जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ब्रेंट की बात करें, डब्ल्यू टी अभी भी 70 के ही नीचे है। सो स्टिल सिचुएशन मतलब हम कह सकते हैं वहाँ पे कितनी भी खराब क्यों ना हो, बट अभी भी क्रूड के ऊपर उसका एकदम नेगेटिव इंपैक्ट देखने को नहीं मिला है। तो ठीक है, अगर क्रूड एकदम ही 90 प्लस चला जाता है तो हम कहते हैं कि भाई रिस्क है, 95 चला गया मतलब डेंजर एंड 100 पार चला गया मतलब तो बहुत ही बड़ा कुछ चल रहा है भाई, ऐसा ऐसा ही थोड़ी ना क्रूड 100 क्रॉस कर लेता है, कुछ तो उसके पीछे के कारण होते हैं। तो ये चीज़ों के ऊपर आप लोगों ने अच्छा खासा फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो यहाँ पे प्राइमरी मार्केट भी एकदम हॉट टॉपिक यहाँ पे बना हुआ है। जब जब सेकेंडरी मार्केट हॉट टॉपिक रहेगा तो प्राइमरी मार्केट भी हॉट टॉपिक रहेगा, क्योंकि वो प्राइमरी से ही सेकेंडरी में शिफ्ट कर लेते हैं खुद को। तो IPO का बाजार एकदम ज़बरदस्त रहेगा। काफ़ी सारे मेन बोर्ड IPO हम लोग को आते हुए देखने को मिले हैं। हमेशा की तरह यहाँ पे अच्छे IPO जो हम लोग को आ जाते हैं, मैं आप लोगों के सामने वो रख लेता हूँ कि आप चाहो तो उनको पढ़ सकते हो, ठीक है। एज यूजुअल यहाँ पे इतने सारे डीमैट अकाउंट खुल चुके हैं, हर कोई अपने जितने भी मल्टीपल डीमैट अकाउंट होते हैं उससे IPO अप्लाई करता है। पूरा लक का खेल है, मिल गया तो ठीक है, नहीं मिल गया तो अगला IPO, that's it, इतना ही खेल यहाँ पे चलता रहता है। सो अभी आने वाले हफ्ते की भी बात करें या फिर नेक्स्ट कई हफ्तों की बात करें, महीनों की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो काफ़ी बड़े IPO आने वाले हैं, ठीक है। स्विगी का IPO, Hyundai का तो IPO तो फ्लैश भी होने लग गया, मतलब अभी हम कह सकते हैं कि अभी कुछ ही हफ्तों भर के अंदर अंदर पूरा डिटेल भी निकल कर यहाँ पे आ जाएगा। आरएचपी के थ्रू सारा डेट बीट निकल कर आ जाएगा, क्योंकि पूरा डिटेल अभी डिस्प्ले होना स्टार्ट हो चुका है। सो हुंडई का IPO यहाँ पे आ रहा है, जो देश का सबसे बड़ा IPO होगा, पच्चीस हज़ार करोड़ का। हाँ, वो अप्लाई करने के लायक है कि नहीं वो तो बात की बात यहाँ पे रहेगी, ठीक है, क्योंकि साइज़ जब बड़ी होती है IPO की तो देखने वाली बात होती है। बट स्टिल एक आ, हम कह सकते हैं उसके IPO की साइज़ काफ़ी बड़ी, इस चीज़ के चलते वो IPO हर किसी को लग सकता है, इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो मतलब IPO का मार्केट भी एकदम पावरफुल यहाँ पे रहने वाला है, उसके ऊपर आप फोकस रख सकते हो। Then अगर हम लोग बात करें ग्लोबल इकोनॉमिक डेटा हम लोग को कुछ आते हुए देखने को यहाँ पे मिलते रहते हैं, ठीक है। जैसे कि पीएमआई डेटा की अगर हम लोग बात करें तो उसमें आप लोगों को China, Japan, no doubt America भी रहेगा, यूरोप भी रहेगा, तो ये चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है, ठीक है। डोमेस्टिक लेवल की भी अगर हम लोग बात करें तो इस प्रकार के डेटा हमारे इधर भी रिलीज यहाँ पे होते रहते हैं। इसमें एकदम ही जैसे मैंने काफ़ी बार बोला, आउट ऑफ द बॉक्स अगर कुछ चीज़ें अगर नहीं होती है तब तक कुछ न्यूज़ नहीं बनती है, ठीक है, वरना ऐसे हफ्ते भर में ये डेटा चलते रहते हैं। हाँ, जॉबलेस क्लेम के डेटा की अगर हम लोग बात करें तो डेफिनेटली इसके ऊपर तो फोकस यहाँ पे रखना ही है। इसका पूरा लॉजिक क्या है, मैंने इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाकर आपको बताया था, वो 2007 और 8 की मंदी एग्जैक्टली उसमें क्या हुआ था वो आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं होता कि बस 2007-8 में हुआ तभी रेट कट हुआ एंड उसके बाद ऐसा हुआ तो इधर भी हो जाएगा करके, वो कंडीशन है भाई, वो तीन चीज़ों के ऊपर हम लोगों ने फोकस रखना है। अगर वैसी चीज़ें, अगर कंडीशन वाली अगर जैसा बाजार चाहता है, अगर वैसा नहीं है तो डेफिनेटली फिर बाजार गिर सकता है, बट अगर वैसा अगर नहीं हुआ तो कोई दिक्कत की बात नहीं, चलता रहेगा, नो मंदी एट ऑल, ठीक है। तो फिलहाल हम कह सकते हैं अभी रिसेंटली देखा जीडीपी देखा अमेरिका का अच्छा था, जॉबलेस क्लेम का डेटा वो भी अच्छा था। अगर ऐसा ही चलता रहा तो बियर का तो कुछ भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो उसके ऊपर हम लोगों ने फोकस बना के रखना है। देन SEBI के ऊपर फोकस रहेगा, कल SEBI के बोर्ड की बैठक है, ठीक है, काफ़ी सारे एजेंडा है, मैंने इसके ऊपर भी कल यस्टरडे एक वीडियो बना के रखा हुआ था, उसके ऊपर आप ध्यान रख सकते हो। मेजर फोकस तो भाई F&O के ऊपर ही रहेगा कि क्या फैसला वो लेते हैं करके, क्योंकि ये सबसे जितनी भी जो प्रोसेस के थ्रू चीज़ें जो होनी चाहिए थी वो ऑलरेडी यहाँ पे हो चुकी है। सो एक इंपॉर्टेंट आउटकम आना यहाँ पे बाकी है। देन इलेक्शन, यस, लोकसभा का इलेक्शन तो हो गया, बट अभी अलग अलग राज्यों में विधानसभा का इलेक्शन रहने वाला है, उसमें भी कुछ बहुत बड़े स्टेट्स में हम लोग को इलेक्शन देखने को मिलने वाला है। स्टेट में मतलब इकोनॉमिकली भी अगर हम लोग बात करें, ठीक है, वहाँ पे आप लोगों को शेयर बाजार में बहुत सारे लोग इन्वेस्टर भी देखने को मिल जाते हैं, ट्रेडर्स देखने को मिल जाते हैं जो निवेश करते हैं, ठीक है। सो वहाँ पे अगर देखा गया जो इलेक्शन रहेगा तो इस चीज़ का इम्पैक्ट हम लोग को मार्केट के ऊपर देखने को मिलेगा कि कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है, क्या मेजोरिटी के साथ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। एंड मार्केट को तो एक ही चीज़ से मतलब होता है, मेजोरिटी, ठीक है। एंड सी प्लस जी वाला फॉर्मूला होता है, सी प्लस एस वाला, कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो रहेगा वही अगर स्टेट में अगर आ गया तो एक अच्छी चीज़ मानी जाती है, वरना क्या फिर पॉलिटिक्स, वो ऊपर से ऑर्डर भेजेंगे, ये नहीं मानेंगे और एक दूसरे को यहाँ पे पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स खेलते रहेंगे यार, कंपनी इसमें हार जाती है, ठीक है, शेयर बाजार हार जाता है। तो ये एक देखने वाली बात रहेगी। तो इलेक्शन का माहौल भी यहाँ पे आ रहा है। देन नो डाउट अमेरिका में भी इलेक्शन का माहौल है। क्वार्टर टू के रिजल्ट अभी आते हुए देखने को मिलेंगे भाई, तो इसको नोट करके रख लेना, ठीक है। इसके ऊपर भी काफ़ी सारे वीडियोस यहाँ पे आ जाएंगे। F S D S activities की अगर हम लोग बात करें तो डी एस तो खरीद रहे हैं, एफ I S थोड़ा मिक्स रिएक्शन है, कभी आ रहे हैं कभी जा रहे हैं। देन गोल्ड की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो गोल्ड एकदम ज़बरदस्त तरीके से, जैसे आपको बताया था बीच में वो सरकार ने एकदम ही शॉकिंग डिसीजन ले लिया बजट की अगर हम लोग बात करें तो, ठीक है, तो जिस हिसाब से गोल्ड एकदम कोलैप्स हुआ था सडनली, बट जैसे आपको बताया था ये रिकवर हो जाएगा, बट टाइम लगेगा। रिकवरी के लिए हमेशा टाइम लगता है, चोट फटाफट लग जाती है, ठीक है, आपको भी चोट लग जाएगी हाथ पे, बट क्या रिकवरी फास्ट होती है? नहीं, टाइम लेता है। तो वैसे ही गोल्ड भी एक अच्छा कमोडिटी देखने को मिल जाता है, हमेशा रिकवरी के लिए टाइम लगेगा, तो आप धीमे धीमे करके देख सकते हो रिकवरी होते हुए देखने को मिल चुके हैं। डॉलर की अगर बात करेंगे रुपी के अगेंस्ट अगेन थोड़ा बहुत स्ट्रॉन्ग वापस होते हुए देखने को मिल चुका है। वैसे तो ओवरऑल स्ट्रॉन्ग ही है, एक डॉलर के लिए हम लोग को 83 से भी ज़्यादा रुपया यहाँ पे देना पड़ता है। सो शॉर्ट रेंज में भी अगर हम लोग बात करें वापस वो 84 की ओर मूव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड आखिरी पॉइंट ऑप्शन चेन की अगर हम लोग बात करें, नो डाउट छब्बीस हज़ार के ऊपर काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अभी जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा बुल का एक ही रहेगा, कौन सा, कि छब्बीस पाँच सौ को क्या तोड़कर इसके ऊपर क्लोजिंग रख सके या नहीं रख सके, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि बाजार का मूड माहौल कैसा है। मूड माहौल तो बहुत ही अच्छा है। हाँ, पॉवेल जी अभी क्या उल्टा फुल्टा बोलते हैं कि नहीं, उसी के ऊपर हम कह सकते हैं कि कुछ बाजार का डायरेक्शन चेंज हो जाए कि नहीं, ये एक देखने वाली बात ज़रूर होगी, ठीक है। तो उस एक पॉइंट के ऊपर आप फोकस रखना, चांसेस तो कम लगते हैं, ठीक है, बट रख लेना फोकस, वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, बियर वालों के लिए एक उम्मीद का किरण हो सकता है। वरना अगर देखा गया तो उनके लिए कोई ऐसा खास रीज़न तो नज़र नहीं आ रहा है जिस चीज़ के चलते पैनिक मच जाए। हाँ, देन उसके बाद हम कह सकते हैं क्वार्टर टू के अर्निंग्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, फिर धीमे धीमे करके हम कह सकते हैं कि एक एक चीज़ें सामने निकल कर आएगी तो उसके हिसाब से स्टॉक्स में मूवमेंट हम लोग को देखने को मिल जाएंगे। सो आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट थे वो सारे मैंने एक इस वीडियो में कवर करके रखे हैं। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।